Welcome to Bitinning. साथ में मिलके शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग। यूएस के अंदर जो Inflation के नंबर है, 40 साल के सबसे ज्यादा जो Inflation है, मतलब 9.1% आई है। 40 साल के सारे रिकॉर्ड टूट गए। और यूएस के अंदर अगर 9.1% Inflation है तो आप सोच सकते हो कि ऑन ग्राउंड ये डबल डिजिट में है Inflation, ठीक है। अगर यूएस ये कह रहा है कि 9.1% है Inflation, तो ऑन ग्राउंड डबल डिजिट के अंदर Inflation है। Inflation होता क्या है? अगर आप पहली बार Inflation वर्ड सुन रहे हो तो ये भी मैं बताऊंगा। Inflation का ओवरऑल मार्केट पे क्या असर पड़ेगा, Inflation का Crypto market पे, Stock Market पे, इ- इंडिया के ऊपर, आपकी और मेरी जिंदगी के ऊपर। और आप अगर घर में यू नो दाल रोटी खा रहे हो तो क्या उस पे खान पान पे भी कोई असर होता है Inflation का? Inflation की चोट कहाँ तक पहुंचती है? थोड़ा इस इसको ना डेप्थ में समझने की कोशिश करेंगे और मैं समझाने की कोशिश करूंगा। और अ, अगर आपको ये पसंद आए ना तो प्लीज इसको शेयर जरूर करिएगा अपने लोगों के साथ, बिकॉज Inflation को की की जो सच्चाई है, जो गहराई है, अ, उसको समझने की कोशिश करेंगे। और खासकर जो ये जो नंबर आए ये कितने स्केरी हैं और आपको क्या वाकई में अब क्या आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, वो इस वीडियो के बाद आप अच्छे से आकलन कर पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं स्क्रीन को अ, हमेशा की तरह शेयर करता हूँ, तो आपको कुछ दिखाना चाहूंगा। तो बेसिकली क्या है कि आप ये सोच रहे होगे कि यूएस के अंदर Inflation का जो नंबर है ये इतना हाई क्यों आया है, क्या रीजन है। तो ये अगर आप ये देख पा रहे हो तो ये अगर आप अ, इस पर्टिकुलर अगर पेज को अगर आप अ, देखें तो अमेरिका को 215 साल लगे 7 ट्रिलियन पैसे को छापने के लिए। मतलब जो यूएस डॉलर जितना भी आज तक एग्जिस्टेंस में है, तो 215 साल, अब 215 साल पहले तो करेंसी छपती भी नहीं थी। सो बेसिकली क्या है कि अमेरिका ने जितना भी पैसा मार्च 2020 तक 7 ट्रिलियन यूएस डॉलर जो है वो प्रिंट किए। मतलब प्रिंट का मतलब ये कि सप्लाई में आए। लेकिन मार्च 2020 से अभी तक यूएस 7 ट्रिलियन प्रिंट कर चुका है। मतलब सोचो कि जो उसने टोटल अभी तक पैसा प्रिंट किया था यूएस ने, उसने मार्च 2020 से अभी तक उतना पैसा प्रिंट कर दिया। अगर 215 साल लगे उसे 7 ट्रिलियन को प्रिंट करने में, तो मार्च 2020 से उसने 7 ट्रिलियन ऑलरेडी वो प्रिंट कर चुका है। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि यूएस के अंदर अ, जब यू नो जो मनी सप्लाई है वो अपने हाईएस्ट लेवल पे, मतलब अनइमेजिनेबल लेवल पे, इससे पहले आज तक कभी भी इस रैपिड स्पेस से मनी प्रिंटिंग नहीं हुई। जब कोविड आया ना तो अमेरिका के अंदर क्या हुआ कि भाई हर बंदे को ना बारह सौ डॉलर दे दो, हर बंदे को यू नो उसके अक-, बैंक अकाउंट में जमा कर दो। अमेरिका है, वहाँ पे वो अपने सिटीजन्स के लिए वो इस लेवल तक जाते हैं कि अगर कोई अनएम्प्लॉयड है या कोविड का, का एरा आया, उसमें मास लेवल पे अनएम्प्लॉयमेंट हुई, दुकानें बंद हो गई, काम नहीं चल रहा था, तो उन्होंने सबके अकाउंट में बारह सौ डॉलर जमा कराना शुरू कर दिया। अब ये जो, ये जो वेलफेयर एक्टिविटीज होती हैं, राइट, और, और अगर आप बारह सौ डॉलर हर एक के अकाउंट में जमा कर रहे हो तो ऑब्वियसली आपको पैसे चाहिए, कहाँ से जमा करोगे? तो ये जो यूएस ने जो मनी प्रिंटिंग करी इस कोविड के एरा के बाद, वो हर एक के अकाउंट में बारह सौ डॉलर गया। बारह सौ डॉलर को लोगों ने यहाँ तक कि उन्होंने ये जो बारह सौ डॉलर लिए उसको उन्होंने Bitcoin में इन्वेस्ट कर दिया, किसी ने कुछ कर, कहीं इन्वेस्ट कर दिया। तो ये ज़रूरत से ज़्यादा जब आप पैसे प्रिंट करते हो और ये मार्केट के अंदर जब ये पैसा, अ, यू नो सप्लाई के तौर पे जब हाथ के अंदर आता है तो लोग ज़्यादा चीज़ों की डिमांड करना शुरू करते हैं, और जब ज़्यादा ल-, चीज़ों की लोग डिमांड करना शुरू करते हैं, पीछे से सप्लाई उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ पाती है, तो जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, जो कमोडिटीज़ हैं, जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, उसमें अचानक आप प्राइस इंक्रीज देखना शुरू करते हो। तो ये मनी प्रिंटिंग है, ये मनी प्रिंटिंग, अ, एक सबसे बर-, बड़ा कारण होता है Inflation का। Inflation का सिर्फ यही अकेला कारण नहीं है। इस वक्त जो करंट सिचुएशन है जो दुनिया भर में, उसमें जो एक और जो सबसे बड़ा कारण है, क्योंकि रशिया और यूक्रेन की जो लड़ाई है, उस लड़ाई की वजह से जो सप्लाई चेन इफेक्ट हुई है, और उसके बाद जो यूएस, अ, जो रशिया के अंदर से जो गैस और ऑयल का वो यू नो दुनिया का one of the biggest producer है, उसमें भी सप्लाई में डिसरप्शन आई है, प्रोडक्शन में डिसरप्शन आई है, जिसकी वजह से यू नो जो Inflation है वो तेजी से बढ़ रहा है। इनफैक्ट मैं आपको अगर ये वाली, अ, ये वाला अगर आपको पॉइंट दिखाऊं तो अगर आप देखिए यहाँ पे डिफरेंट फूड आइटम्स में क्या-क्या परसेंटेज है, किस तरीके से Inflation बढ़ा है, तो अगर आप देखिए तो ये हर महीने का यहाँ पे एक चार्ट है। तो यहाँ पे अगर मैं आपको लेके चलूँ तो एनर्जी कमोडिटीज में, अ, जून, अकेले जून में दस परसेंट का उछाल है। और अगर मैं पूरे साल में देखूं तो पूरे साल में कैटेगरी वाइज अगर हम पढ़ें तो फ्यूल अमेरिका के अंदर सौ परसेंट बढ़ चुका है बारह महीने में। अगर हम एनर्जी सर्विसेज में देखें बीस परसेंट, thirty eight percent gas services में थर्टी एट परसेंट का यू नो प्राइस इंक्रीज है, साठ परसेंट का एनर्जी कमोडिटीज में है, फोर्टी वन परसेंट एनर्जी। तो अगर आप एनर्जी वाला सेक्टर देखो तो यहाँ पे sixty percent, sixty percent, ninety eight percent, twenty percent, thirty eight percent का इंक्रीज है, ठीक है। और बाकी अगर आप देखो इलेवन पॉइंट फोर न्यू व्हीकल्स जो है उसमें उछाल है। ओवरऑल अगर आप देखो तो यू नो ऑल आइटम्स पे अगर हम एवरेज वेटेड निकालेंगे तो नाइन पॉइंट वन परसेंट क्लेम कर रहा है यूएस, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि Inflation अपने सबसे चरम सीमा पे है यू नो यूएस के अंदर। अब Inflation जब बढ़ती है, अ, मार्केट के अंदर और इत-, इस लेवल पे पहुंचती है तो सबसे बड़ा जो रिएक्शन होता है किसी भी सेंट्रल बैंक का कि Inflation को कम कैसे करें, क्योंकि Inflation जब महंगाई किसी देश में बढ़ती है तो वहां के लोग पैनिक क्रिएट करते हैं और सवाल पूछते हैं। जो वहां उन्होंने सरकार को सेलेक्ट किया होता है, चूज करा होता है, वोट किया होता है, उससे सवाल पूछते हैं और वहां एक पैनिक की सिचुएशन हो जाती है कि खासकर उन जो लोअर मिडिल क्लास, जो lower middle class income group है उसमें एक अलग लेवल पे पैनिक क्रिएट होता है।
और क्योंकि चीजें इतनी तेजी से महँगी हो रही होती हैं जो वो अफोर्ड नहीं कर सकते। तो सरकार इमीडिएटली हरकत में आती है और सरकार कहती है कि यार ये जो एक्सेस पैसा हमने प्रिंट किया और मार्केट के अंदर जो एक्सेस लिक्विडिटी है इसको इसको कम करने की जरूरत है। इसको इस तरीके से समझिए कि जब पैसा प्रिंट होता है तो प्रिंट करते वक्त गवर्नमेंट क्या करती है कि अपने इंटरेस्ट रेट्स को कम कर देती है। जैसे पर्सनल लोन सस्ता कर देगी, हाउसिंग लोन सस्ता कर देगी, बाकी चीज लोन्स को सस्ता कर देती है। लोन को सस्ता कर देने से क्या होता है, लोगों के हाथ में एक्सेस पैसा आता है। जैसे अगर लोन 6% पे 5% पे मिल रहा हो, जो पहले 8 या 8.5% में मिल रहा था, तो लोग ऑब्वियसली घर ज्यादा डिमांड करना शुरू कर देंगे। पर्सनल लोन जो 16, 15 या 14% पे मिल रहा है, अगर वो अब आपको 9% पे मिल रहा होता है तो आप आपके पास पैसा ज्यादा आता है कंज्यूमर के हाथ में, लोगों के हाथ में। तो इस तरीके से जब आप स-, आप जब इंटरेस्ट रेट को कम करते हो तो मार्केट में पैसा ज्यादा सप्लाई होता है, लोगों के हाथ में जाता है। अब लिक्विडिटी कम करने का मतलब ये होता है कि जो सेंट्रल बैंक है वो ये डिसीजन लेता है कि यार ये जो मार्केट में एक्सेस पैसा है इसको हमें स्पॉन्ज की तरह, जैसे पानी को सोखते हैं ना स्पॉन्ज लगा के, तो इस लिक्विडिटी को हमें सक करना है, इसको मार्केट से लिक्विडिटी को कम करना है। तो वो क्या करती है कि सेंट्रल बैंक अपने इंटरेस्ट रेट्स को जो है वो हाइक कर देती है, बढ़ा देती है। जब वो इंटरेस्ट रेट को बढ़ाती है तो इसका मतलब जो लोन लेना होता है ये सब चीजें महँगी होती हैं, क्योंकि लोन महँगा होते ही आप अपनी डिमांड को डेफर कर देते हो कि यार अभी तो लोन बहुत महँगा है और अभी सही टाइम नहीं है, जब लोन कभी सस्ता होगा रेट ऑफ इंटरेस्ट तब लेंगे, गाड़ी तब बाद में प्लान करेंगे, घर बाद में प्लान करेंगे, हायर Education बाद में प्लान करेंगे, अभी लोन्स बहुत महँगे हैं। ठीक है, तो आप क्या करते हो कि आप अपनी जैसे डिमांड को डेफर करते हो तो आप मार्केट के अंदर, अ, सब डिमांड कम है और सप्लाई पीछे से वही रहती है गुड्स एंड सर्विसेज की, तो और डिमांड कम होती है तो सब तो प्राइसेस डाउन आने लगती हैं। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट? ठीक है, अब होगा क्या कि जब जैसी ये Inflation जो 9.1% का जो ये, अ, Inflation का नंबर आया है, यूएस की जो गवर्नमेंट है वो एकदम हरकत में आ जाएगी। वहाँ का जो फेडरल बैंक है वो क्या करेगा कि अब इंटरेस्ट रेट्स को हाइक कर देगा, इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ा देगा, चीजों के लोन लेना अब महँगा हो जाएगा। जैसे ही लोन लेना महँगा हो जाएगा तो जो कंज्यूमर्स हैं वो अपनी जो गुड्स एंड सर्विसेज जो वो डिमांड कर रहे थे उसमें वो गिरावट आएगी, वो अपनी चीजों को डेफर कर देंगे, आगे के लिए पोस्टपोन कर देंगे। जैसे ही वो ये करेंगे तो जित-, जितनी भी जो मार्केट के अंदर कंपनीज हैं, चाहे वो एप्पल का मोबाइल फोन है, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट का कंप्यूटर है उसका सॉफ्टवेयर है, चाहे वो टेस्ला की गाड़ी है, चाहे वो, अ, यू नो यूनिलीवर के साबुन तेल और यू नो चीजें हैं, तो जो गुड्स एंड सर्विसेज बनाने वाली कंपनीज हैं उनको ये एक्सपेक्टेड होता है कि अब उनकी डिमांड जो है उनके प्रोडक्ट्स की और सर्विसेज की कम होगी, क्योंकि मार्केट से लिक्विडिटी सक होगी।
जैसे उनको ये पता लगता है तो जो उनके अंदर शेयर होल्डर्स होते हैं वो ये एक्सपेक्ट करने लग जाते हैं कि यार अब कंपनीज का जब सामान ही कम बिकेगा तो एक काम करते हैं, इन अब इनकी ना अर्निंग्स भी कम होगी, शेयर की ना वैल्यू गिरेगी क्योंकि अर्निंग्स कम होगी, तो अब कंपनियों के अंदर से पैसा निकाल दो। शेयर होल्डर क्या करता है, अपना पैसा निकालने लगता है क्योंकि उसको ये लगता है कि यार अब ना प्राइस जो है वो जो शेयर की अर्निंग कम होगी और मेरे ना स्टॉक की वैल्यू अब बढ़ेगी नहीं, पैसा निकाल लो। तो वहाँ से वो पैसा निकाल लेते हैं, ठीक है। तो स्टॉक मार्केट गिरने लगती है धड़-धड़ करके, और आप देख रहे हो पीछे कुछ समय से स्टॉक मार्केट कैसे गिर रही है, क्योंकि दिन प्रतिदिन जो यूएस है वो वो रेट हाइक कर रहा है। और अब 9.1% आने के बाद एक साइकोलॉजिकल होता है ना 10% डबल डिजिट में Inflation, उस बैरियर में ये आने नहीं देगा और उस बैरियर को ये तोड़ने नहीं देगा। तो अब आप सोच सकते हो कि यूएस की सरकार और ज्यादा रेट हाइक करेगी, हो सकता है कुछ बड़ा स्टेप ले वो। बड़ा स्टेप लेने की वजह से स्टॉक मार्केट गिरेगी, ठीक है, यूएस की स्टॉक मार्केट गिरेगी। अब यहाँ पे ये सिचुएशन पैदा होती है कि जब कंपनीज की जब स्टॉक मार्केट जब वो अर्निंग गिरती है तो कंपनी क्या करती है कि अपनी अर्निंग को दिखाने के लिए कॉस्ट कटिंग करना शुरू कर देती है। तो ऐसे सिनेरियो ये भी होता है कि कंपनीज अपनी कॉस्ट कटिंग करती है, काफी सारे लोगों को नौकरी से निकालती है क्योंकि उनके उनकी प्रोडक्ट्स की और सर्विसेज की डिमांड कम होती है, तो अपनी अर्निंग को उन्होंने फिर भी दिखाना होता है, मार्जिन्स को दिखाना होता है, अपनी अर्निंग पर शेयर और अपने शेयर होल्डर्स को वैल्यू देनी होती है। तो वो क्या करते हैं कि अपनी कॉस्ट कटिंग करते हैं और काफी सारे लोगों को कंपनियों से निकालना शुरू करते हैं। ये वो दौर होता है कि काफी सारी अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ती है। तो इससे क्या पता लगता है कि ये एक ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन है कि अ, इस समय Inflation का जो इम्पैक्ट है वो उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट आप स्टॉक मार्केट पे देखोगे, जॉब मार्केट पे देखोगे और सेंट्रल बैंक को रेट बढ़ाते हुए देखोगे, ठीक है। ये तो हो गया यूएस की यूएस के बारे में। अब इसमें क्या है कि आप इसको इस तरीके से समझिए कि इस समय जो Inflation का जो इम्पैक्ट है वो इम्पैक्ट अगर मुझे इंडिया के पर्सपेक्टिव से समझना हो कि इंडिया के पर्सपेक्टिव से क्या इम्पैक्ट है। अगर Inflation का रेट 9% है, 9.1% है, इसका मतलब चीजें वहाँ महँगी हो रही हैं, ठीक है। जब चीजें अमेरिका में महँगी हो रही हैं, इंडिया अपनी बहुत सारी चीजें अमेरिका से इंपोर्ट करता है, तो इंडिया को एक इंपोर्टेड Inflation हो गया इंडिया के लिए। कैसे? अमेरिका के अंदर गुड्स एंड सर्विसेज महँगी है, इंडिया को वो महँगी चीज लेनी पड़ रही है। जब वो महँगी चीज ले रही है और उस चीज को यहाँ पे अपने किसी गुड्स एंड सर्विसेज में उसको असेंबल कर रही है, लगा रही है, पीछे से जब कुछ चीज महँगी आ रही है तो उसकी कॉस्ट को रिकवर करने के लिए इंडिया भी अपनी चीजों को महँगा कर देता है। तो अमेरिका का इफेक्ट आप इंडिया पे क्लियर देखोगे कि इंडिया में भी चीजें महँगी होंगी, ठीक है। ऊपर से क्या होता है कि अमेरिका क्या करता है कि जब Inflation को सक कर रहा होता है, कम कर रहा होता है, तो वो जब रेट बढ़ाता है तो पर्सनल लोन और ये चीजें तो महँगी कर देता है, हाउसिंग लोन, लेकिन जो अपनी खुद की बॉन्ड्स एंड सिक्योरिटीज होती है उस पे रिटर्न ज्यादा देना शुरू करता है। वो क्यों ये ऐसा करता है? क्योंकि होता क्या है कि जब मार्केट के अंदर से लिक्विडिटी सक करनी है तो ये जो बड़े-बड़े financial इंस्टीट्यूशंस होते हैं, ये स्टॉक मार्केट से अपने पैसे को निकालते हैं और गवर्नमेंट की फिक्स्ड सिक्योरिटीज में पैसा डाल देते हैं। तो गवर्नमेंट क्या करती है इस वक्त पे अपना तीन परसेंट, ढाई परसेंट, अ, टू पॉइंट सेवन परसेंट, बीस बीस, तीस तीस सालों के लिए वो रिटर्न दे रही होती है। तो क्योंकि वो फिक्स्ड रिटर्न होता है, गवर्नमेंट की बैकिंग होती है, तो काफी सारी कंपनीज क्या करती हैं कि देखती हैं कि स्टॉक मार्केट में तो कोई ग्रोथ है नहीं, पैसा रखे रखे डिवैल्यू ना हो जाए, चलो इसको कम से कम गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज में लगा दो, ठीक है। तो गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज बड़ी अट्रैक्टिव हो जाती है अमेरिका की, तो वो सारा पैसा वहाँ जाने लगता है। अब इंडिया के अंदर क्या होता है कि इंडिया के अंदर जो फॉरेन का पैसा लगा है, वो फॉरेन का पैसा क्या करते हैं, वो फॉरेन इन्वेस्टर कहता है कि इंडिया की भी स्टॉक मार्केट डाउन हो रही है, ठीक है, इंडिया की भी Inflation आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है, तो वो क्या करता है कि यार इस टाइम ना यूएस की जो सिक्योरिटीज है, यूएस की जो बॉन्ड मार्केट है, उसमें अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, चलो मैं रिस्की मार्केट से पैसा निकाल के मैं यूएस की स्ट-, अ, मार्केट के अंदर पैसा डा-, यूएस की जो बॉन्ड्स हैं उसके अंदर पैसा डाल देता हूँ। अब इंडिया क्या करेगा, इंडिया कहेगा यार मेरी, अ, इंडिया की बॉन्ड्स और इंडिया की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, इसमें भी पैसा लगा है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस का। अब इंडिया की मार्केट से जो पैसा निकल के अब यूएस में जा रहा है, यूएस की बॉन्ड मार्केट में, तो इंडिया भी लुक्रेटिव बनाने के लिए अपने इंटरेस्ट रेट्स को हाइक करना पड़ता है मजबूरी में। वो भी इंटरेस्ट रेट को हाइक करेगा और अपनी जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज और बॉन्ड्स है उस पे अच्छा रिटर्न देगा और उसको मैच करने की कोशिश करेगा, सो that, अ, कि यहाँ से जो पैसा आउटफ्लो ना हो जाए अमेरिका की बॉन्ड मार्केट में और अमेरिका की जो फिक्स्ड सिक्योरिटीज है। तो, तो इंडिया को भी इन, अपनी रेट हाइक्स बढ़ करने पड़ते हैं, उसमें मार्केट से लिक्विडिटी को वो सक करेगा और अपनी जो फिक्स्ड सिक्योरिटीज और बॉन्ड्स हैं उस पे वो अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा देगा ताकि वो ल्यूक्रेटिव रहे, कहीं ऐसा ना हो कि इंडिया की बॉन्ड और स्टॉक, अ, और सिक्योरिटीज से जो फिक्स्ड बॉन्ड और सिक्योरिटी से जो रिटर्न है वो कहीं यूएस ना चला जाए। क्लियर हो गया? तो ज-, इंडिया के अंदर भी एक अटेम्प्ट होगी कि रेट हाइक करने की, और यहाँ पे भी एक अटेम्प्ट होगी जो Inflation का जो इम्पैक्ट है, इंडिया में भी कम Inflation का नंबर नहीं आ रहा है, तो Inflation को इम-, करने के लिए आरबीआई भी यहाँ पे रेट हाइक कर सकता है और पीछे किया भी है, और उन-, उन्होंने प्लान भी बताया कि हम आगे रेट हाइक कर सकते हैं, जिसका क्लियर इंपैक्ट आप स्टॉक मार्केट पे भी देखोगे और बाय द वे आप देख भी रहे हो। यूएस के ये नंबर आने के बाद जो Federal Reserve करेगा रेट हाइक, उसको मद्देनजर रख आरबीआई भी यहाँ पे एक रेट हाइक कर सकता है। तो all in all stock markets down होती हैं, सारा पैसा निकल के गवर्नमेंट की जो फिक्स्ड सिक्योरिटीज और बॉन्ड्स उसमें पैसा जाएगा। अब स्टॉक मार्केट और Crypto market को रिलेटेड है, को रिलेटेड है और ये जो, अ, कोरिलेशन है ये प्रूव हो चुका है, अ, राइट। और ये कोरिलेशन ये कहता है कि जो फ-, आज दोनों मार्केट्स के अंदर जो financial इंस्टीट्यूशंस और high net worth individuals almost same है।
उनकी जो risk, uh, you know risk management होती है वो इस समय दोनों मार्केट्स के लिए सेम है। जैसे ही वो स्टॉक मार्केट के अंदर वो ट्रेड अपना पैसे को निकाल के फिक्स्ड सिक्योरिटीज और बॉन्ड्स में डालते हैं गवर्नमेंट की, सिमिलरली Crypto से भी पैसा निकल के गवर्नमेंट बॉन्ड्स एंड सिक्योरिटीज में जाता है। ये क्या कौन है? ये financial इंस्टीट्यूशंस हैं बड़े-बड़े। रिटेल लेवल पे भी अगर आप सोचो, एक रिटेल लेवल पे एक आदमी की मानसिकता सोचो इस समय, मानसिकता ये होती है कि कहीं मेरी नौकरी ना चली जाए, क्योंकि अब यू नो, अ, अ, गवर्नमेंट ने, अ, यू नो रेट हाइक कर दिए हैं, कंपनीज की स्टॉक शेयर मार्केट गिर रही है, शेयर मार्केट गिर रही है। हम ये कहते हैं ना, अरे यार शेयर मार्केट गिर रही है, उससे हम अंदाजा लगाते हैं कि देश के अंदर इकोनॉमी का क्या हाल है, शेयर मार्केट से, सेंसेक्स से। तो जब हम ये कहेंगे अरे यार मार्केट, तो आपका एक इनसिक्योरिटी का माहौल पैदा होता है, चाहे वो अमेरिका हो चाहे वो इंडिया। तो आप इस इनसिक्योरिटी को मीट आउट करने के लिए ज्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट्स में नहीं जाते हो, नई, नया पैसा नहीं लगाते, और दूसरा जो आपका पैसा होता है आप उसको निकालने की कोशिश करते हो। क्यों निकालने की कोशिश करते हो? क्योंकि आपको कैश में रहना पसंद होता है इनसिक्योरिटी में, क्योंकि आपको ये रहता है कि यार अगर कहीं मेरी फ्यूचर में जॉब रही ना रही तो क्या होगा, ठीक है। तो इस टाइम रिटेलर भी कैश में रहना पसंद करता है इनसिक्योरिटीज की वजह से, कि अगर उसको 6 महीने बिना नौकरी के रहने पड़ गया तो वो एटलीस्ट वो एग्जिस्ट कर जाए, वो, वो, अ, सर्वाइवल कर जाए। रिटेल की मानसिकता बता दी, इधर से मैंने आपको जो financial इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी मानसिकता बता दी। दोनों की मानसिकता को अगर आप मैच करोगे तो all in all selling pressure आपको मार्केट्स पे ज्यादा दिखेगा। इस पर्टिकुलर इवेंट के बाद 9.1% Inflation के बाद भी आपको जो मार्केट के अंदर बेयरिश सेंटिमेंट और ज्यादा मजबूत होता हुआ दिखेगा, क्योंकि मार्केट के अंदर जो इमीडिएट रिएक्शन यही होगा कि मार्केट के अंदर से जो, अ, इंडिविजुअल्स हैं और हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स और जो रिटेलर है उसको आप नेगेटिव सेंटिमेंट्स में ज्यादा देखोगे, राइट। तो इसका इंपैक्ट ऑल एंड ऑल पड़ेगा। और मेरा यहाँ पे ये मानना है कि, अ, जो ये लोग ये कहते हैं कि सर Bitcoin को तो ये सोचा था कि हेज अगेंस्ट द Inflation है, तो ये क्यों नहीं बढ़ रहा है? तो देखिए मैंने आपको बताया कि स्ट्रेटजीज दो, financial इंस्टीट्यूशन ज्यादा है, दोनों मार्केट में सेम है और अभी मार्केट्स हाईली कोरिलेटेड है। अभी वो दौर नहीं आया है कि आप Bitcoin को गोल्ड के बराबर का एसेट समझो। गोल्ड 11 ट्रिलियन है मार्केट कैप में और जो Bitcoin है वो अभी 1 ट्रिलियन भी नहीं, हाफ, हाफ मतलब एक, अ, हाफ अ बिलियन है। तो इस वजह से जो मार्केट कैप की भी कंपैरिजन नहीं कर सकते। हो सकता है कि Bitcoin जब गोल्ड के मार्केट कैप के बराबर पहुँचे तो आपको ये कह सकते हो कि हाँ ये हेज अगेंस्ट द Inflation है, बट एट प्रेजेंट ऐसा नहीं होता दिख रहा है। एट प्रेजेंट हाईली कोरिलेटेड है और अभी भी बहुत सारे लोग इसको स्पेकुलेटिव एसेट क्लास ही मानते हैं बिकॉज इसमें लोग कम है। कल को जब लोग ज्यादा होंगे, इसका मार्केट कैप एटीन ट्वेंटी, अ, अ, ग्यारह बारह ट्रिलियन के आसपास होगा, तब आप कह सकते हो कि हेज अगेंस्ट द Inflation है। तो इसलिए आपको ये समझना बहुत जरूरी है कि हेज अगेंस्ट द Inflation की सिचुएशन कब आएगी। लेकिन फिर भी अगर आप देखो ना, पिछले 5 साल के अगर रिटर्न्स को उठा लो और 4 साल के या 3 साल के भी रिटर्न्स को उठा लो, तो जहां पे Bitcoin था और आज जहां पे है, तो उसने वो हायर साइड पे ही है। लेकिन 3-4 साल का टाइम देना पड़ता है। ऑब्वियसली इतना लोगों के पास पेशेंस नहीं होता है crypto, and that is understandable, क्योंकि काफी सारे लोग यहाँ रातों रात एक क्वार्टर के अंदर चाहते हैं कि रिजल्ट आना शुरू हो जाए, which is obviously not possible. तो ये ऑल एंड ऑल Inflation की खबर थी। नंबर्स आपके सामने मैंने प्रेजेंट किए, एनालिसिस आपको 20 मिनट के अंदर सारी चीजें मैंने एक्सप्लेन करी। आई एम श्योर कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, Inflation के पर्सपेक्टिव को समझा होगा। Inflation का दाल रोटी तक पे असर होता है, जो मैंने आपको शुरू में बोला था। पता है क्यों? क्योंकि यार आप सपोज करो कोई मटन खा रहा है, चिकन खा रहा है, मटन चिकन जब महंगा होता है ना तो कहता है कि यार मैं कुछ यू नो वेजिटेरियन खा लेता हूँ। जो वेजिटेरियन में अच्छी सब्जी खा रहा है, अच्छे फ्रूट खा रहा है, वो फ्रूट को स्किप करना शुरू कर देता है। अ, कोई दाल महंगी खा रहा है अरहर की, वो सस्ती दाल खाना शुरू कर देता है। घर की बजटिंग बिगड़ जाती है। कोई रिफाइंड ऑयल में खाना पका रहा था तो वो सरसों के तेल में पकाने लग जाता है। कोई पराठे खा रहा था तो वो रोटी पे आ जाता है। कोई बटर खा रहा था तो वो सादी रोटी पे आ जाता है। ट्रस्ट मी, ये होता है। क्यों? क्योंकि घर का जब बजट बिगड़ता है तो ऐसा ही होता है। कोई बाहर खा रहा था तो घर में खाने लगता है। इसका हमारे पौष्टिक आहार पे भी फर्क पड़ता है, क्योंकि हम पौष्टिक खाना अगर खा रहे थे, प्रोटीन्स खा रहे थे, वो अगर महंगी होती चली जाती तो हम अपने माल, हम अपने न्यूट्रिशन को भी स्किप करना शुरू करते हैं। हम अगर एक गिलास दूध पी रहे थे और हमने अगर एक गिलास दूध पीना छोड़ दिया तो हमने न्यूट्रिशन को कम लेना शुरू कर दिया। Inflation के हमारी मानसिकता पे, हमारे खान-पान पे भी फर्क पड़ता है। मानसिकता में हम ज्यादा एंग्जाइटी फील करते हैं, हमें ऐसा लगता है कि हमारी इनकम उस तरह से ग्रो नहीं कर रही जिस तरीके से ग्रो करनी चाहिए। हम मेंटली डिप्रेशन में भी जाते हैं, हम एंग्जाइटी लेवल्स हमारा बढ़ जाता है, क्योंकि हमें ये डर लगने लगता है कि पता नहीं फ्यूचर में मैं ये चीज़ अफोर्ड कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, बच्चों की शादी कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, मैं अपने मेडिकल, अ, बिल्स को दे पाऊंगा नहीं दे पाऊंगा। ये इनसिक्योरिटी आदमी को और एंग्जाइटी की तरफ ले जाती है। Inflation का एक गहरा असर पड़ता है हमारी मानसिकता पे, एक गहरा असर पड़ता है हमारे माल न्यूट्रिशन पे। और Inflation जो है वो दिन प्रतिदिन आपको इसीलिए कहा जाता है कि सेविंग अकाउंट में अगर आपका पैसा पड़ा है और अगर आप उसको काम पे नहीं लगा रहे हैं तो आपके वो ये एटलीस्ट सोचना चाहिए कि वो आपका पैसा वहां रखा रखा ग्रो नहीं कर रहा है। तो आपको एक स्ट्रेटजी के तौर पे, सिर्फ Crypto market की यहाँ बात नहीं कर रहा हूँ, Crypto एक पार्ट ऑफ द स्ट्रेटजी है। आपकी ओवरऑल डाइवर्सिफिकेशन होनी चाहिए, चाहे वो गोल्ड है, प्रॉपर्टी है, चाहे वो म्यूचुअल फंड है, चाहे वो स्टॉक्स है, और चाहे वो छोटा सा एक्सपोजर आपका Crypto में भी है। लेकिन ओवरऑल आपको एक डाइवर्सिफिकेशन स्ट्रेटजी के तहत आपको कदम उठाने चाहिए, क्योंकि रखे रखे कोई चीज आपकी बढ़ नहीं रही है। तो Inflation को समझने की कोशिश करिए। Inflation एक तरीके का ऐसा, अ, टैक्स है जो कि आपको दिखता नहीं है कि लग गया है, बट कहीं ना कहीं Inflation लग जाता है। वो उसका डायरेक्ट टैक्स, वो इनडायरेक्ट टैक्स है वो जो आपके ऊपर इम्पोज हो जाता है। क्योंकि अगर आज Inflation 9% है और आपकी अगर इनकम 100 रुपए है तो सौ, सौ रुपए में अगर आपका डायरेक्ट टैक्स 20% है तो इस 9% को भी जोड़ लीजिए तो वो टोटल 29% हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपका जो 9% से आपकी जो वैल्यू है, परचेजिंग पावर पैसे की कम हो रही है। तो ये एक तरीके का टैक्स है, इनविजिबल टैक्स है, ये दिखता नहीं है, और एक टैक्स है जो दिखता है। तो इसलिए ये समझना बहुत जरूरी है कि Inflation की हमें क्यों Inflation को गहराई से समझना चाहिए, क्यों Inflation की हमें बेहतर समझ होनी चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसा कंटेंट Bitinning हमेशा लाने की कोशिश करता है, और अगर आप इस कंटेंट को शेयर नहीं करोगे तो कौन शेयर करेगा? आपका क्या सोचना है Inflation पे? क्या जो मैंने बात बोली आप उससे एग्री करते हैं? कमेंट करिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करते जाइएगा यार, ऐसे वीडियोस जब भी आए तो आपको अलर्ट मिल जाए, राइट। और लोगों से शेयर करिए, अपने आसपास भाई बहनों से शेयर करिए, कजन से शेयर करिए। क्यों? क्योंकि यार ये एक ट्रू नॉलेजेबल चैनल है, आपको नॉलेज देने की यहाँ पे कोशिश की जाती है, करेक्ट इंफॉर्मेशन, करेक्ट नॉलेज। कोई भी चीज़ यहाँ आपको शिल करने की या आपको फोर्स करने की या आपको किसी तरीके की एडवाइस या कोई आपको टोकन, ऐसा कुछ भी नहीं किया जाता। ना यहाँ पे financial advice दी जाती है, प्योर कॉन्सेप्ट्स को आपको एजुकेट करने की कोशिश की जाती है। With this thought, thank you very much यार, और अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.